शबको मेरा पड़ाम है नमस्कार है प्यारे बच्चों क्या हाल चाल है आपके और उमीद करते हैं बढ़िया होगा आज सुबा में हमने वीडियो बनाया था कि NTPC 2024 का बहुत जल्द कुछ न कुछ आ जाएगा तो उमीद करते हैं कि आप लोग उसके लिए तयार भी क्योंकि बहुत दिनों से यह चीज़ें चल रही थी जुलाई से अक्टूबर के बीच में NTPC का वेकंसी आना था और जेई का भी ग्रेजुएट लबल अंडर ग्रेजुएट लबल दोनों तो जेई का तो दे दिया था लेकिन बच्चे बार-बार कॉल कर रहे थे कि सर NTPC से बात किया कि यह रियल है या फेक है उनका कहना है कि हाँ सही है ठीक है इसका मतलब सही होगा या हो सकता उनके पास गलत नौलेज होगा तो हम नहीं कह सकते हैं कुछ लेकिन अभी तक जो बोर्ड के कुछ मेंबरों से हमने बात किया कि सर यह सही है या गलत है हमने उनको भ ऑपका जो पोष्ट आ रहा है वो अंडर गरेजुएट लेवल जिसको आप प्लस टू वाले बच्चे जिसको भर पाएंगे वह जो ग्रेजुएट लेवल है जो ग्रेजुएट लेवल है वह 7,449 पोष्ट कुल मिला के 10,884 पोष्ट की कुल वेकनसी आई है जो आ रही है परसेंट तो हम बोर्ड के मेंबर नहीं है कि हम इस पर मुहर लगा दें लेकिन लगभग यह हमको जो बोर्ड के लोगों से बात हुई उन्हों का साप साप कहना था कि यह सही है हो सकता हुनके पास गलत मैसेज हो तो हम कुछ नहीं कह सकते लेकिन यह मैसेज सही है अगर रेलिवय यह कह रही है कि हम हर साल वेकंसी देंगे तो इससे जादे वेकंसी नहीं आ सकती थी लेकिन अगर रेलिवय धोखा देती है तब तो यह बच्चों के तरफ से एक बहुत बड़ा सवाल होगा कि इतनी कम वेकंसी क्यों लेकिन आप दोस्त मेरे जब आप देखिएगा इसकी क्रोनलोजी को तो जुलाई से सप्टेंबर के बीच में वेकंसी आनी थी और फर्स्ट आप जुलाई में आपको यह वेकंसी देखने को मिली है और यही वेकंसी रहेगी अब दोस्त मेरे ग्रेजूएट लिफेंड व्ल के एज लिमिट में भी चुट मिलेगा आपको तीन साल का हम आगे बात करेंगे इसके बारे में 10 प्लस 2 लेवल का age limit क्या होगा और 12th equivalent वाला form fill कर सकता है या नहीं तो इस पर आते हैं RRB NTPC selection का process पहले क्या है पहले CBT1 होगा फिर CBT2 होगा फिर आपका skill और aptitude test होगा जिसमें skill test या aptitude test होगा psycho उसमें होगा जिसमें नहीं होना होगा फिर document verification होगा फिर medical test हो जाएगा आपका दो stage में exam होगा CBT1 और CBT2 कुछ पोस्ट के लिए psycho भी होगा इसका age limit जो 12th pass वाले बच्चों के लिए वह 18 से 30 साल और जो graduate बच्चों के लिए 18 से 33 साल यानि 3 साल का age relaxation आपको दे दिया गया है graduate level में 18 से कितना हो गया 33 यानि यहाँ पर 3 साल का अचा यह 18 से 30 आपका है और 18 से 33 यह पिछले notice का है तीन साल का यहाँ से अगर आपको age relaxation मिलता है तो यहाँ भी plus 3 और यहाँ भी plus 3 हो जाएगा कि पिछले बार जो 12 पिछला notice जो था उसमें 18 से 30 था और graduate level 18 से 33 था इस बार अगर 3 साल का age relaxation आपको मिल ही जाएगा सब में दिया गया इसमें भी दिया जाएगा तो अब undergraduate level जो plus 2 लेबल होगा 18 से 33 हो जाएगा और graduate level 18 से 36 हो जाएगा ठीक है यह जो 18-38-33 है यह पिछले बार का है तीन साल का age relaxation दिया जा रहा है तो यह जोड़ो आप उसी तरीके से आप OBC, SC, SC, ST सबका जोड़ो यह UR का है कि रातें NTPC का syllabus क्या है? NTPC के syllabus में जो CBT 1 होगा दोस्त मेरे उसमें math 30 नमर का होगा, reasoning 30 नमर का होगा, GA 40 नमर का होगा, GA 40 नमर में आपका science भी होगा, arts भी होगा, current affairs भी होगा और कुल मिलाके 100 नमर का exam होगा, 30 नमर का math, 30 नमर का reasoning, 40 नमर का GA, GA जिये, जनरल awareness में यहाँ दोनों है, science भी है, arts भी है 90 मिनट का CBT 2 होगा आपका math 35 नमर का होगा reasoning 35 नमर का होगा और जी ये 50 नमर का हो जागा देखो यहां पर क्या था 30-30 नमर का है 30-30-40 तीस नमर math 30 नमर reasoning और 40 नमर में science, arts, current affairs और खाली आप जब mens में जाओगे न सेम मामला रहेगा 5 नमर 5 नमर 10 नमर ही बढ़ जाएगा 20 नमर टोटल बढ़ जागा मेंस के syllabus में इसमें PT का जो ये syllabus है इसमें 5 नमर इसमें 5 नमर इसमें 10 नमर बढ़ जाएगा और exam हो जाएगा 120 नमर का देख लो मेंस जो CBT 2 का syllabus है CBT 2 में 35 नमर का math 35 का reasoning और 50 का GA होगा जी यह में science, arts, current affairs तीनों हो जाएगा और 120 नमर का होगा देखो यहां भी यह 90 मिनट का होगा और यहां भी यह 90 मिनट का होगा ठीक है अब बढ़ते हैं दोस्त मेरे आगे अगर आप हमसे जोड़ना चाहते हैं तो आप arts official app download कीजे और आप arts official app download करके अभी तुरंत अपनी पढ़ाई शुरू कर दीजे आप OTP वगरा डालिएगा तो आपको यहां पर railway courses में आपको यह सारा course NDPC का मिल जाएगा मात्र बहुत कम minimum fee में एकदम minimum fee में आपको यह उपलब्द मिलेगा हमारा जो fees होगा इसका वो हो जाएगा दोस्त मेरे मात्र पूरे CBT1 और CBT2 दोनों का मिला के fee हो जाएगा हमारा 1599 रुपया CBT1, CBT2 दोनों का मिला के fees होगा हमारा railway course में यहां पर course मिल जाएगा 1599 रुपया में यह course आपको उपलब्द मिल जाएगा और अगर आप आप आते हैं अगर आप एकदम dedicate lease की तैयारी करना चाहते हैं तो हम तो कहेंगे दो चार दिन के अंदर आप offline में आ जाईए offline में हमारे हाँ हर सपता batch start होता है दोस्त मेरे rail राजा लोग कहते हैं हमको तो मेरे हाँ railway का हर सपता batch start होता है और 22 टाइप का test हमारे हाँ चलता है 25 प्रकार का test मतलब एक second भी आपको फुरसत नहीं मिलना है एक पढ़िएगा दोस्त मेरे मेरे हाँ तो एक second भी फुरसत नहीं होना है अगर आप एक हजार उपया पर मंथ अपनी पढ़ाई में खर्च किजेगा ना तो 22 टाइप का test मिलेगा पांस टेका का test, तीन टेका का test, दोस्त टेका का test, जो maximum test का price है वो है दोस्त टेका जो अभी सुत्रों के हवाले से खबर मिल रही है, अब सुत्र ही गलत हो जाए तो क्या का सकते हैं, thank you very much, love you all, namaskar